नमस्कार दोस्तों, News Hindi TV channel में आपका स्वागत है। Apple चाइल्ड पोर्न को रोकने के लिए अपने iPhone की फोटोज को करेगा स्कैन। एप्पल एक क्लाइंट साइड टूल पेश करने के लिए कमर कस रहा है जो यूजर्स के फ़ोन पर चाइल्ड पोर्न एब्यूज मटेरियल यानी CSAM की पहचान करने के लिए iPhone को स्कैन करेगा। ये कदम पहचानकर्ताओं को सांकेतिक रूप से एनकोड करेगा जो कि एप्पल की तरह से CSAM को इंडिकेट करेगा और इन पहचानकर्ताओं को iCloud पर यूजर्स के iPhone फोटोज़ पर खोजकर्ताओं को चलाने के लिए हैश करेगा। यह सब सर्च तब उन मैचों की संख्या के आधार पर परिणाम देगी जो एप्पल को एक फ़ोन पर मिलेंगे, और यदि इसे बहुत अधिक संख्या में मैच मिलते हैं तो परिणाम का एक संकेत एप्पल के सर्वर पर वापस कर दिया जाएगा। ये घोषणा मैथ्यू ग्रीन, एक क्रिप्टोग्राफी और साइबर सुरक्षा विशेषज्ञ और जॉन्स हॉपकिंस विश्वविद्यालय में कंप्यूटर विज्ञान के सहयोगी प्रोफेसर द्वारा दे दी गई है। Twitter की एक सीरीज में इसकी जानकारी दे दी गई है। ग्रीन ने कहा है कि शुरुआत में इसका उपयोग क्लाउड स्टोरेज फोटोज़ के लिए क्लाइंट साइड स्कैनिंग करने के लिए किया जाएगा। आखिरकार ये एन्क्रिप्टेड मैसेजिंग सिस्टम में निगरानी जोड़ने के एक महत्वपूर्ण इंग्रेडिएंट हो सकता है। E2E यानी end to end encrypted messaging system में इस तरह के एक स्कैनिंग सिस्टम को जोड़ने की सुरक्षा दुनिया भर में लॉ इन्फोर्समेंट द्वारा प्रमुख रखी गई है। उन्होंने आगे इस बात पर चिंता जताई कि ऐसी तकनीक गलत हाथों में संभावित रूप से क्या कर सकती है। सदर शब्दों में चाइल्ड पोर्नोग्राफी पर उनके नकेल कसने के लिए कथित तौर पर एप्पल द्वारा जारी की जाने वाली तकनीक गैर एन्क्रिप्टेड तस्वीरों में टैप करेगी, यानी जैसे कि iCloud पर यूजर्स अपलोड करेगा। सैन बर्नार्डिनो जैसे उल्लेखनीय घटना के उदाहरणों के साथ एप्पल आमतौर पर यूजर्स की प्राइवेसी के साथ खड़ा रहा है। हालांकि कंपनी की पिछली कार्रवाई और उसकी भविष्य को कार्यों की गारंटी के लिए पर्याप्त नहीं हो सकती है। अभी के लिए हालांकि ये कहना जल्दबाजी होगी कि एप्पल्स का ऐसा कदम प्राइवेसी और सेफ्टी के लिए विनाशकारी होगा या नहीं। हालांकि प्राइवेसी और सेफ्टी पर बात करने वालों ने पहले ही दावा किया है कि इस तरह का कदम यूजर्स के हित में नहीं हो सकता है।
फिर भले ही एप्पल के शुरुआती इरादे नेक हो, जैसा कि ग्रीन ने कहते हैं कि ये सिस्टम प्रॉब्लमेटिक मीडिया हैश के डेटाबेस पर निर्भर करते हैं जिसे आप यूजर्स के रूप में रिव्यू नहीं कर सकते। कल्पना कीजिए कि कोई अपनी पूरी तरह से हानिकारक जानकारी राजनीतिक मीडिया फाइल भेजता है जिसे आप किसी मित्र के साथ साझा करते हैं, लेकिन वह फाइल कुछ नॉन चाइल्ड पोर्न फाइल के साथ हैश साझा करती है। आगे बढ़ते हुए ये देखना जाना बाकी है कि एक बार लॉन्च होने के बाद एप्पल CSAM निरीक्षण उपकरण तालिका में क्या लाएगा।